नमस्कार दोस्तों, KUK से संबंधित स्टूडेंट्स के लिए कुछ और ज़रूरी जानकारियाँ हैं। आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। एक और नोटिस काफ़ी सारे ग्रुप्स में शेयर किया जा चुका है और उस नोटिस में जो कुछ जानकारियाँ, उस नोटिस के बारे में कुछ और जानकारियाँ आपको इस वीडियो में बताई जा रही हैं।
ये नोटिफिकेशन शेयर किया जा रहा है, उस नोटिफिकेशन की डेट आप देख सकते हैं सात एक दो हज़ार बाईस और जो जानकारियाँ बताई गई हैं वो आपको यहाँ पर बता देते हैं। जैसे कि मेंशन किया गया नोटिफिकेशन के से एफिलिएटेड सभी UG-PG कॉलेज को भेजा गया और यहाँ पर बात हो रही है जो एग्जाम्स दिसंबर सेशन के मार्च में होंगे ओल्ड सेमेस्टर के UG-PG के ओल्ड सेमेस्टर के, उसके लिए एग्जाम फार्म भरने के ऑनलाइन एग्जाम फार्म और फीस सबमिशन को लेकर बात हो रही है और यहाँ पर शेड्यूल भी बताया गया है स्टूडेंट्स के लिए और कॉलेज इंस्टीट्यूट्स के लिए कब से कब तक बिना लेट फीस के फार्म और फीस सबमिट होगी, कब से कब तक कितनी लेट फीस लगेगी। और इसके अलावा यहाँ पर बताया गया कि जो पोर्टल है वो ऑपरेशनल कर दिया गया। Full paper reappear reappear improvement additional पहले तीसरे पाँचवें सातवें नौवें सेमेस्टर के लिए और इसके अलावा चार ईयर के सीबीसीएस कोर्स के B A B Ed B S C B Ed के फुल पेपर रीअपियर इंप्रूवमेंट के पहले तीसरे पाँचवें सेमेस्टर के लिए। और यहाँ पर जैसे कि स्टूडेंट्स को किसी भी कैटेगरी में वो अपने फार्म भरते थे रीअपियर इंप्रूवमेंट एडिशनल, उनको यूनिवर्सिटी की तरफ से डायरेक्ट डील किया जाता है, लेकिन अब उनको अपने जो भी संबंधित उनके लास्ट अटेंडेड कॉलेज हैं उनके संपर्क में रहकर ये काम उनका होगा और ये संबंधित कॉलेज की जिम्मेदारी है कि वो अपने पास आउट स्टूडेंट्स के जो एग्जाम फार्म है और जो फीस है वो ऑनलाइन एग्जाम पोर्टल के जरिए पे करें। यहाँ पर बकाया कम ज़्यादा फीस के बारे में और कुछ और ज़रूरी जानकारियाँ जो है वो कॉलेजों के लिए बताई गई हैं जिनका कॉलेजों ने ध्यान रखना होगा। एनओसी जनरेट के बारे में बताया गया है और यहाँ पर एडमिट कार्ड उन्हीं विद्यार्थियों को जारी किए जाएंगे जिनकी सारी फीस पे हो जाएगी, तो इस बात का भी ध्यान रखा जाना है। तो यहाँ पर यह भी बताया गया कि जो ऐसे विद्यार्थी हैं जिनके एडमिशन के टाइम उनके कॉलेज KUK से अफिलिएटेड थे, उसके बाद या तो कॉलेज बंद हो गए या फिर डिसअफिलिएट हो गए, उनके लिए यहाँ पर बताया गया कि उनको कहाँ पर किस तरीके से संपर्क करना होगा। जैसे कि यहाँ पर सिरसा, हिसार और फतेहाबाद, सिरसा, फतेहाबाद और हिसार वाले वाले जो कैंडिडेट्स हैं, जो विद्यार्थी हैं, उनके लिए इंपीरियल कॉलेज हिसार निर्धारित किया गया, इसके अंतर्गत इनके काम होंगे। जींद वाले कैंडिडेट्स के R K S D college Kaithal के अंतर्गत, पानीपत वालों के एस डी कॉलेज पानीपत के अंतर्गत। और इसके अलावा कुछ और ज़रूरी जानकारी यहाँ पर कॉलेज के लिए बताई गई है, जैसे कि यहाँ पर गलत सब्जेक्ट ठीक करना, पासवर्ड रीसेट करना, मोबाइल नंबर अपडेट करना और कुछ और ज़रूरी चीज़ें अपने दायरे में रखना, स्टूडेंट के प्रमोट का जो ऑप्शन है किस तरीके से इस्तेमाल करना, इसको लेकर जानकारी दी गई। और इसके अलावा विद्यार्थियों के लिए इंस्ट्रक्शन बताई गई, ऑनलाइन एग्जाम फार्म भरते समय जो विद्यार्थियों ने ध्यान रखनी है जानकारियाँ बताई गई, उनके पास valid email ID, mobile number हो रजिस्ट्रेशन के लिए, और विद्यार्थियों के पास फोटोग्राफ, सिग्नेचर, थंब इंप्रेशन हो जो पहली बार रजिस्ट्रेशन करेंगे। और यहाँ पर कहा कि जो डिटेल्स हैं, जानकारियाँ, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एग्जामिनेशन शेड्यूल इत्यादि वो विद्यार्थी चेक जरूर कर लें। स्टेप्स बताए गए ऑनलाइन एग्जाम पोर्टल पर जाकर वहाँ पर रजिस्ट्रेशन पर जाकर यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर इत्यादि भरकर रजिस्ट्रेशन कर लेना है। रजिस्ट्रेशन के बाद आपको लॉगिन डिटेल्स प्राप्त होंगी। लॉगिन करने के बाद आपने पर्सनल डिटेल भरनी है, एग्जाम डिटेल भरनी है, सेव कर देना है। उसके बाद सेव पर, उसके बाद आपने एप्लीकेशन स्टेटस पर जाना है, प्रीव्यू करना है और अच्छे तरीके से चेक करने के बाद ही सबमिट करना है। उसके बाद प्रिंट आउट ले लेना है, प्रिंट आउट जो है हार्ड कॉपी जो अपने संबंधित कॉलेज में जमा करनी है। और यहाँ पर कहा कि ऐसे विद्यार्थी जो पहले अपने फार्म भरते रहे हैं, ऑनलाइन फार्म जिन्होंने भरे हैं, वो अपनी जो पहले वाली उनकी लॉगिन आईडी है, ईमेल आईडी है, वही इस्तेमाल करेंगे। उसके अलावा और ईमेल आईडी अगर इस्तेमाल करेंगे, लॉगिन आईडी इस्तेमाल करेंगे तो प्रॉब्लम हो सकती है। और यहाँ पर जो भी जानकारी है, जैसे कॉलेज होगा, class, exam type, online exam form भरते समय अच्छे तरीके से चेक कर लेने हैं, तो क्योंकि इससे फ़ीस का इशू बन सकता है, फ़ीस की समस्याएं आ सकती हैं। और उसके बाद जो है फ़ीस की समस्याओं के साथ साथ एडमिट कार्ड न आने की समस्याएं भी आ सकती हैं। और इसके बाद यहाँ पर जैसे कि पहले बताया था कि कौन कौन से डिसएफिलिएटेड या क्लोज्ड इंस्टीट्यूट्स या कॉलेज के जो स्टूडेंट्स हैं उनको कहाँ पर कॉन्टैक्ट करना होगा, उनके लिए यहाँ पर जो सेंटर बनाए गए हैं जहाँ पर वो अपने ऑनलाइन एग्जाम फार्म फीस के बारे में कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, वो यहाँ पर बताया गया। एक से ज़्यादा एग्जाम फार्म भरे जाने के बारे में भी कहा गया है। और ये कहा गया कि विद्यार्थी अपने खुद के मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी इस्तेमाल करें, किसी और का ना दें, क्योंकि अगर कोई भी मैसेज या संदेश आएगा, सूचना आएगा, तो वो अगर आपकी ईमेल आईडी मोबाइल नंबर पर आएगा तो आप देख पाएंगे, किसी और के पास जाएगा तो हो सकता है कोई और आपको बताए भी ना। और अगर लॉगिन डिटेल्स भूल जाते हैं तो यहाँ पर फॉरगॉट यूजर आईडी पासवर्ड पर जाकर डिटेल्स भरने के बाद जो है जो जानकारी होंगी आपको अपने मोबाइल नंबर पर प्राप्त होंगी। और यहाँ पर सभी कोर्सेज की जो फीस इत्यादि है वो यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर अवेलेबल है, ये कहा गया। और यहाँ पर कहीं जो भी बैलेंस फी इत्यादि है, एग्ज़ाम फीस हो गई, बैलेंस फीस इत्यादि हो गई, ऐसे विद्यार्थियों की, उन विद्यार्थियों के लिए जिन्होंने अपने ऑनलाइन एग्ज़ाम फार्म भरे फुल पेपर के लिए, रीअपीयर, इंप्रूवमेंट, एडिशनल इत्यादि का यहाँ पर कहा गया, वो जो फीस होगी वो संबंधित कॉलेज इंस्टीट्यूट की तरफ से ऑनलाइन एग्ज़ाम पोर्टल के जरिए ही पे की जाएगी, यानी कि सिर्फ ऑनलाइन एग्ज़ाम पोर्टल के जरिए ही कॉलेज के थ्रू यूनिवर्सिटी फीस एक्सेप्ट करेगी, ये बात यहाँ पर कही गई। और यहाँ पर अगर स्टूडेंट को मैसेज आता है, कोई भी मैसेज प्राप्त होता है कि फ़ीस बकाया है या फीस भरनी है, तो उसके बारे में विद्यार्थी की जिम्मेदारी है कि वो संबंधित कॉलेज में जाकर कॉन्टैक्ट करके वहाँ पर अपनी फ़ीस भरे। और ये संबंधित कॉलेज की भी जिम्मेदारी है कि वो विद्यार्थियों की जो फीस है वो यूनिवर्सिटी को पे करे ऑनलाइन एग्ज़ाम पोर्टल के जरिए। तो यहाँ पर कहा गया कि जो स्टूडेंट ऑनलाइन फार्म भरें वो अपना एप्लीकेशन स्टेटस लगातार चेक करते रहें। फाइनल सबमिशन के बाद प्रिंट आउट लेना और उसकी जो हार्ड कॉपी है वो संबंधित कॉलेज में जमा करवानी है। फाइनल सबमिशन के बाद अगर कोई समस्या होगी, कोई चेंज इत्यादि की बात है तो वो कॉलेज से संपर्क करेंगे। अगर कॉलेज, कॉलेज की भी जिम्मेदारी है कि वो विद्यार्थियों की समस्या का समाधान करें या यूनिवर्सिटी से समाधान करवाएं। अगर फाइनल सबमिट हो जाता है और कॉलेज की तरफ से फार्म फीस फाइनली सबमिट हो जाती है तो उसके बाद अगर सब्जेक्ट गलत चूज़ किया हुआ है वो चेंज करना तो हंड्रेड रुपये पर सब्जेक्ट पेनल्टी चार्ज की जाएगी जो गलत सब्जेक्ट है उसको ठीक करवाने के लिए। यानी कि अगर आपने गलत सब्जेक्ट चूज़ किया उसकी जगह पर सही सब्जेक्ट लेना है तो उसके लिए हंड्रेड रुपये पर सब्जेक्ट यहाँ पर चार्जेस लगने वाले हैं। और यहाँ पर कहा गया कि जो एग्ज़ाम फार्म भरने की जो डेट्स हैं वो किसी भी सूरत में एक्सटेंड नहीं की जाएंगी। ये सारी जानकारी इस नोटिफिकेशन में बताई गई हैं।